नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 12 मई शुक्रवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने एक बार फिर इशारों इशारों में कहा, जो कभी पार्टी के प्रति लॉयल नहीं होते वे कभी कामयाब भी नहीं होते। मैंने हमेशा सभी का सम्मान करते हुए सबको साथ लेकर चलने का काम किया। यही कारण रहा कि मुझे पार्टी और सोनिया गांधी ने मौका दिया। सीएम गुरुवार को जयपुर में घाट की गोनी पर पूर्व राज्यपाल स्वर्गीय पंडित नवल किशोर शर्मा की प्रतिमा के अनावरण कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे। गहलोत ने कहा कि मुझे बाबूजी के साथ काम करने और आगे बढ़ने का अवसर मिला। मैंने कभी बाबूजी में सीएम बनने की लालसा नहीं देखी थी। मैंने जब उन्हें राजस्थान स्वर्ण जयंती समारोह समिति का अध्यक्ष बनने के लिए कहा तो उन्होंने स्वीकार कर लिया था। मेरे लिए सबसे बड़ी बात यही थी कि उन्होंने मेरा ऑफर स्वीकार किया था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज शुक्रवार को गुजरात का दौरा करेंगे, जहां वो करीब 4,400 करोड़ रुपए की परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास करेंगे। वो करीब 19,000 लाभार्थियों को प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत घर सौंपने के कार्यक्रम में हिस्सा लेंगे। पीएम मोदी गिफ्ट सिटी भी जाएंगे और वहां चल रही विभिन्न परियोजनाओं की स्थिति की समीक्षा करेंगे। प्रधानमंत्री के राज्य के एक दिवसीय दौरे के दौरान अखिल भारतीय प्राथमिक शिक्षक संघ के उनतीसवें द्विवार्षिक सम्मेलन में भी हिस्सा लेने का कार्यक्रम है। सीएम गहलोत और पायलट के बीच चल रही तनातनी अब सबके सामने है। इधर गुरुवार को भ्रष्टाचार के विरोध में पूर्व डेप्यूटी सीएम सचिन पायलट ने अजमेर से जनसंघर्ष यात्रा की भी शुरुआत कर दी है। वहीं जोधपुर दौरे पर आए केंद्रीय मंत्री शेखावत ने पायलट की जमकर तारीफ की। पायलट की तारीफ के साथ ही उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री के विचार सुनकर मेरे मन की सारी ग्रंथियां खुल गई है। दरअसल केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत दो दिन के लिए जोधपुर दौरे पर हैं। वे गुरुवार को जोधपुर एयरपोर्ट पर पहुंचे और यहां मीडिया से बातचीत के दौरान सीएम पर निशाना साधा। इसी माह 21 मई को पूरे राजस्थान के सभी जिलों में दो वर्षीय बीएड और चार वर्षीय integrated BA, BEd, BSc, BEd में प्रवेश के लिए पीटीईटी परीक्षा का आयोजन हो रहा है। परीक्षा में राज्य के एक हजार चार सौ चौरानवे केंद्रों पर पाँच लाख इक्कीस हजार पाँच सौ छिहत्तर विद्यार्थी सम्मिलित होने जा रहे हैं। परीक्षा आयोजन की नोडल एजेंसी गोविंद गुरु जनजातीय विश्वविद्यालय बांसवाड़ा जीजीटीयू को परीक्षा में नेगेटिव मार्किंग को लेकर अनेक परीक्षार्थियों की परिवेदनाएं प्राप्त हुई है। राज्य में हो रही पात्रता परीक्षाओं में प्रावधानों को देखते हुए विश्वविद्यालय प्रशासन ने सहानुभूतिपूर्वक विचार करते हुए इस परीक्षा में राज्य पात्रता परीक्षा सेट की तर्ज पर सभी प्रश्न पत्रों में नेगेटिव मार्किंग हटाने का निर्णय किया है। अब किसी भी गलत उत्तर के लिए अंक नहीं काटे जाएंगे। उदयपुर में 12 लाख रुपए की रिश्वत लेते पकड़े गए यूआईटी के दलाल लोकेश जैन से एंटी करप्शन ब्यूरो के अफसर दो दिन रिमांड अवधि मिलने के बावजूद उसका मुंह नहीं खुलवा पाए। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार उदयपुर में 12 लाख रुपए की रिश्वत लेते पकड़े गए यूआईटी के दलाल लोकेश जैन से एंटी करप्शन ब्यूरो के अफसर दो दिन रिमांड अवधि मिलने के बावजूद उसका मुंह नहीं खुलवा पाए। सबसे हैरानी वाली बात यह है कि एसीबी के अफसर आरोपी लोकेश जैन से सवाल पूछते रहे और वो गर्दन झुकाकर खड़ा रहा। उसने एसीबी के सवालों का कोई जवाब ही नहीं दिया। लोकेश जैन के मोबाइल में व्हाट्सएप चैट पर मैसेज से पता चला था कि उसका संपर्क यूडीएच प्रमुख सचिव कुंजीलाल मीणा, जॉइंट सेक्रेटरी मनीष गोयल, अनुभाग अधिकारी हरिमोहन मीणा सहित कई अधिकारी कर्मचारियों से है। ऐसे में आरोपी से पूछताछ में उच्च अधिकारियों से अब तक कितनी बार डील हुई है? जयपुर एसीबी ने गुरुवार को जयपुर ग्रेटर नगर निगम में तैनात एआरआई दीपचंद सोनी को पच्चीस हजार रुपये की रिश्वत लेते हुए ट्रैप किया। ये कार्यवाही एसीबी के एडिशनल एसपी ललित शर्मा के सुपरविजन में हुई। रेवेन्यू इंस्पेक्टर दीपचंद सैनी ने ये रिश्वत होर्डिंग नहीं हटाने की एवज में मासिक बंदी के तौर पर ली थी। एडिशनल एसपी ललित शर्मा ने बताया कि आरोपी नगर निगम में रेवेन्यू इंस्पेक्टर के पद पर है। कुछ दिन पहले बापूनगर स्थित एक कोचिंग सेंटर के शहर में लगे हुए होर्डिंग को दीपचंद सैनी ने जबरन हटवा दिया। इस पर पीड़ित जब निगम कार्यालय पहुंचा तो दीपचंद सैनी ने कोचिंग संचालक को कहा कि वो जल्द ही कोचिंग सेंटर से भी सभी बोर्डिंग हटवा देगा। पीड़ित ने जब पैसा अधिक होने की बात कही तो आरोपी ने कहा कि पच्चीस हजार रुपये दे दो, जिस पर पीड़ित एसीबी मुख्यालय पहुंचा और एसीबी के अधिकारियों को आप बीती बताई। सेम सेक्स मैरिज को मान्यता देने वाली 20 याचिकाओं पर सुप्रीम कोर्ट ने गुरुवार को फैसला सुरक्षित रख लिया। इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने लगातार 10 दिन तक सुनवाई की। गुरुवार को सबमिशन का फाइनल फेज था। 10 दिनों में 40 वकीलों ने दलीलें पेश की। CJI DY Chandrachud, justice S K Kaul, justice Ravindra Bhat, justice P S Narasimha और जस्टिस हिमा कोहली की संवैधानिक बेंच दलीलें सुनने के बाद कहा कि ये मुद्दा केवल स्पेशल मैरिज एक्ट तक ही सीमित रहेगा। हम पर्सनल लॉ को नहीं छेड़ेंगे, हम फैसला सुरक्षित रखेंगे। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने गुरुवार को सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस की। मीडिया के सामने आए, जेब से पर्चा निकाला, चश्मा चढ़ाया और बोले, चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ और सभी जजों का शुक्रिया। दिल्ली के लोगों के साथ आज सुप्रीम कोर्ट ने न्याय किया है। करीब पंद्रह मिनट मीडिया के सामने बोलते रहे। प्रधानमंत्री को राज्यों का पिता बताया, कहा कि एलजी से निवेदन करेंगे कि काम में टांग न अड़ाएं। उन्होंने ऐलान किया कि नाकाबिल और भ्रष्टाचारी अफसरों को हटाएंगे, ईमानदारों को ऊंचे पदों पर बिठाएंगे, जनता का काम रोकने वालों को कर्म का फल भुगतना होगा। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया कि दिल्ली में सरकारी अफसरों पर चुनी हुई सरकार का ही कंट्रोल रहेगा। पांच जजों की संविधान पीठ ने एक राय से नहीं बल्कि पब्लिक ऑर्डर, पुलिस और जमीन को छोड़कर उपराज्यपाल बाकी सभी मामलों में दिल्ली सरकार की सलाह और सहयोग से ही काम करेंगे। कोटा शहर पुलिस ने कॉपी माल बेचने की शिकायत पर गुमानपुरा इलाके में कार्रवाई की। टीम ने जूतों के दो शोरूम से करीब ढाई सौ जोड़ी जूते बरामद किए। इन जूतों को कंपनी का बताकर बेचा जा रहा था। पुलिस की कार्रवाई से इलाके में हड़कंप मच गया। कई दुकानदार तो कार्रवाई के डर से अपनी दुकान बंद करके चले गए। टीम ने मौके से नाइकी और एडिडास के नकली जूते बरामद किए। पुलिस की टीम कॉपीराइट एक्ट में नकली माल को जब्त करने के लिए ये कार्रवाई की है। फिर बोरे में भरकर इन्हें थाने में ले गई। कार्रवाई की सूचना मिलने पर कई व्यापारी थाने पहुंच गए।
राजस्थान के देवली शहर में खाद्य विभाग टीम ने औचक निरीक्षण कर अलग अलग पांच दुकानों से सात खाद्य पदार्थों के नमूने लिए। दुकानों से लिए नमूनों को लैब जांच में भेजा जाएगा। बुधवार को खाद्य सुरक्षा अधिकारी सत्यनारायण गुर्जर, सुरेश शर्मा आदि की टीम ने शहर में कई प्रतिष्ठानों पर खाद्य पदार्थ नमूने लेने की कार्रवाई की है। टीम ने बस स्टैंड के बाहर एक दुकान से मीठी सुपारी, चाय, अन्य दुकान से ड्राई फ्रूट्स, बादाम, किराना स्टोर से खुले मूंगफली का तेल, रिफाइंड सोयाबीन तेल, शुगर और रसगुल्ला का नमूना लिया है। उन्होंने बताया कि खाद्य नमूनों को जांच के लिए लैब में भेजा जाएगा। कांग्रेस के विधायकों के बीच जिले की राजनीति में वर्चस्व को लेकर मचे घमासान के बीच अब राजाखेड़ा विधायक रोहित बोहरा ने अपनी ताकत का परिचय दिया है। जिला परिषद की साधारण सभा की बैठक बुधवार को राजाखेड़ा में आयोजित की गई। जिले में ये पहली बार है कि जब जिला परिषद की साधारण सभा की बैठक जिला मुख्यालय से इतर आयोजित की गई है। माना जा रहा है कि इसके पीछे बोहरा का जिला परिषद पर नियंत्रण हावी रहा। जानकारों के मुताबिक प्रदेश भर में ऐसे इक्का दुक्का ही उदाहरण होंगे जब जिला परिषद की साधारण सभा की बैठक जिला मुख्यालय से बाहर हुई हो। बरसों से अटका पड़ा जिला न्यायालय परिसर का निर्माण कार्य अब जल्द ही पूरा हो सकेगा। जिला न्यायाधीश सतीश चंद्र और जिला कलेक्टर अनिल अग्रवाल के सम्मिलित प्रयासों से विधि एवं विधिक कार्य विभाग ने बाड़ी रोड पर जिला न्यायालय परिसर निर्माण के लिए 17 करोड़ रुपए के अतिरिक्त बजट राशि की प्रशासनिक एवं वित्तीय स्वीकृति जारी की है। अब जिला न्यायालय निर्माण के लिए कुल राशि तैंतीस करोड़ रुपए हो गई है। जालंधर लोकसभा उपचुनाव में आम आदमी पार्टी से राज्यसभा सांसद और पूर्व क्रिकेटर हरभजन सिंह वोट डालने ही नहीं पहुंचे। इतना ही नहीं, उनके परिवार के किसी भी सदस्य ने वोट नहीं डाला। बताया गया है कि भज्जी इन दिनों इंडियन प्रीमियर लीग में व्यस्त हैं, इसी के चलते वो वोट डालने नहीं पहुंच पाए। वहीं दूसरी ओर वोटिंग से पहले तक पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत सिंह मान लोगों को घर से बाहर निकलकर वोट डालने के लिए प्रेरित करते रहे। उन्होंने जालंधर में कई रोड शो निकाले, साथ ही ट्वीट के जरिए भी लोगों को वोट डालने के लिए कहा। जयपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर जल्द ही कार्गो सर्विस की शुरुआत होगी, जो टर्मिनल वन से की जाएगी। इसके लिए अलग अलग कार्गो यूनिट्स बनाई गई है। शुरुआत घरेलू कार्गो सेवाओं के साथ होगी, लेकिन साल के अंत तक इंटरनेशनल कार्गो की मूवमेंट की भी सुविधा शुरू की जाएगी। नई कार्गो इकाई जून के प्रथम सप्ताह में शुरू होने की संभावना है। नई यूनिट 550 वर्ग मीटर के एरिया में बनी है और जिससे हर महीने 2300 मीट्रिक टन कार्गो की हैंडलिंग की जा सकेगी। प्रतापगढ़ के निकटवर्ती शौली हनुमान मंदिर में स्वर्ण कलशारोहण और ध्वजारोहण का आयोजन आयोजित किया गया। मंदिर के शिखर पर सुबह से 90 किलो के प्रधान स्वर्ण कलश सहित 9 कलश और ध्वज प्रतिष्ठा का रोहण कार्यक्रम आयोजित हुआ। साथ ही दोपहर को ढाई बजे हेलीकॉप्टर से पुष्प वर्षा की गई। वहीं रामायण मेला ग्राउंड में श्री राम कथा का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें कथावाचक संत मुरलीधर ने भगवान राम के विवाह और तुरंत बाद वन में जाने का आदेश मिलने की कथा सुनाई। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।